घर में खुशियाँ लाना चाहते हैं, परेशानियाँ नहीं, तो जब भी आप second hand car खरीदने के बारे में सोचें, क्योंकि वही तो एक्चुअल में वैल्यू होती है, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है और नई कारों की कीमतें आसमान पर पहुंच गई हैं। ऐसे में वो कौन सी पांच गलतियां नहीं करनी चाहिए? मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं ask car guru. यह सच है कि second hand car भी बहुत इंपॉर्टेंस रखती है आपके घर में। क्यों? क्योंकि हो सकता है वही आपकी पहली कार हो, या आप एक समझदार कंज्यूमर हैं जिसे पता है कि जब डिप्रिशिएशन हो जाता है कार का तब खरीदने में फाइनेंशियली समझदारी होती है। इसीलिए हमेशा कहता हूँ second hand car बहुत अच्छी डील होती है उन लोगों के लिए जिन्हें फाइनेंस की रियली समझ होती है। तो ऐसी पांच चीज़ें कौन सी हैं जिन्हें आपको अवॉइड करना चाहिए? देखिए, जब आप कार लेके आते हैं तो आप चाहते हैं आपकी कार यूनिक हो, लेकिन वो यूनिक होने के चक्कर में कुछ नई समस्याएं भी लाती है। जैसे कि सबसे बड़ी समस्या है पार्ट्स की अवेलेबिलिटी, यानी वो स्पेशल एडिशन जिन कारों के आते हैं उन स्पेशल एडिशन को खरीदने से बचिए। कंपनी ने 100 कारें बनाई, 2000 कारें बनाई और बंद कर दी। नतीजा, 2000 कारों के लिए कंपनी कभी भी उनके वो पार्ट्स नहीं बनाएगी जो अलग होते हैं। यानी आपने जो भी स्पेशल एडिशन देखे हैं, जैसे टियागो एनआरजी या वो वैगन are में आता था प्रोजेक्टर हेडलैम्प वाला, खूब सारी क्रोम वाला, ये एडिशन बंदे बंद हो गए। नतीजा, उनके पार्ट्स अगर हेडलाइट टूट जाती है वैगन are जैसे प्रोडक्ट की तो भी लोगों को कई महीने इंतजार करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वो स्पेशल एडिशन है। नॉर्मल हेडलाइट तो चट से मिल जाती है। ये स्पेशल एडिशन वाली कारों को घर पर लाने से पहले 5 बार सोचिए, क्योंकि अगर छोटा मोटा एक्सीडेंट में वो पार्ट्स बदलने पड़े जो स्पेशल एडिशन वाले हैं तो भाई साहब मिलेंगे नहीं। कई कारों के स्पेशल एडिशन के पार्ट्स दो-दो साल वेटिंग के बाद भी नहीं मिलते हैं। कंपनी लिख के देती भाई साहब कार बदल लो, हमारे पास पार्ट्स की अवेलेबिलिटी खत्म हो चुकी है। इसके लिए भी वो तैयार हो जाता है लिख के देने में। तो हमेशा ऐसे स्पेशल एडिशन वाली कारों को साफ मना कर दीजिए सेकंड हैंड खरीदते समय। अब बात करते हैं दूसरे समझदारी वाली बात की। हाँ, समझदारी वाली बात है हमारी सेफ्टी से जुड़ी। ये सच है कि सेकंड हैंड मार्केट में आपको एडास वाली कारें तो मिलेंगी नहीं, 6 और 7 एयरबैग वाली भी कारें नहीं मिलेंगी। तो ऐसे हालात में क्या जरूरी है कि आपकी सेफ्टी भी बनी रहे, भले आप second hand car खरीदें।
सबसे ज़रूरी है कि जिन कारों में एयरबैग होते ही नहीं हैं उनको साफ मना कर दें, बोले हमें चाहिए ही नहीं, आप कितनी भी सस्ती बेचो हमें नहीं चाहिए। कम से कम एयरबैग तो होने चाहिए कार में, जिससे कि सामने वाले पैसेंजर्स की जान बच सके। दो एयरबैग हैं, ठीक है, बहुत सस्ती कार खरीद रहे हैं जिसमें आते नहीं थे किसी ज़माने में दो एयरबैग, तो ड्राइवर साइड एयरबैग तो एटलीस्ट होना ही चाहिए। यानी बगैर एयरबैग वाली किसी भी कार को तुरंत ना कह दीजिए। दूसरा, एबीएस जैसी चीज़ अगर आपकी कार में नहीं है, सेकेंड हैंड भी आप खरीद रहे हैं तो उनको अवॉइड कीजिए, क्योंकि एबीएस पिछले कई सालों से बहुत रेगुलर है। और आप second hand car खरीदने जाते हैं तो भी इस बात की कोशिश करें कि उस कार में एबीएस, एयरबैग जैसे बेसिक सेफ्टी फीचर्स होने चाहिए। देखो, five star crash test rating car है वो अलग खेल है, लेकिन जो आपको मिले मार्केट में उस हिसाब से एबीएस, एयरबैग जरूर होने चाहिए। अगर ये मिलते हैं बिल्कुल इन्हें कंसीडर कीजिए और फर्स्ट प्रेफरेंस में डालिए। यानी जान भी जरूरी होती है और एबीएस एक्चुअल में एक्सीडेंट होने से बचाता है और एयरबैग एक्सीडेंट होने के बाद बचाता है, तो दोनों बचत होनी जरूरी है। यानी second hand car में भी सेफ्टी को प्रेफरेंस रखिए। तीसरी सबसे बड़ी और ज़रूरत की चीज़, ऐसी कारों को टाटा बाय बाय कह दीजिए जिन कारों का मेंटेनेंस ऑफ पार्ट्स एक्सपेंसिव होते हैं। देखो, मार्केट में आप आएंगे तो दिल्ली शहर में जहां पर डीजल कारों को 10 साल के बाद बैन कर दिया गया है, तो 2013 वाली आपको मर्सिडीज भी 6 लाख में 8 लाख में मिल जाएगी। तो आप ये मत सोचिए कि वो मर्सिडीज मिल रही है 8 लाख में ले लेते हैं, क्या दिक्कत है, आ चलाएंगे मज़े से। ना ना, वो मर्सिडीज है, स्विफ्ट नहीं है 8 लाख की कि उसका खर्चा स्विफ्ट जैसा होगा। 8 लाख आपने दिए हैं लेकिन उसका मेंटेनेंस 8 लाख की कार का नहीं होगा, उसका मेंटेनेंस होगा 1 करोड़ वाली कार का। और 1 करोड़ वाली कार का अगर छोटा मोटा एक्सीडेंट भी हो जाए तो 3 से 4 लाख रुपए लग जाना बहुत मामूली बात होती है। तो जब भी आप ऐसी कार खरीदें जिसका मेंटेनेंस ज़्यादा हो, स्कोडा, फॉक्सवैगन, जीप, इनकी अधिकतर कारों के मेंटेनेंस हमेशा ही ज़्यादा रहे हैं, कभी कम नहीं हुए हैं। इवन कई होंडा कारों के भी मेंटेनेंस ज़्यादा होते हैं। तो ऐसी कारों जिनका मेंटेनेंस अमाउंट ज़्यादा हो, जिनके पार्ट्स एक्सपेंसिव होते हों, उनको अवॉइड कीजिए। ये तो हो गया तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट। लेकिन अब बात करें चौथे इंपॉर्टेंट पॉइंट की।
पैसा कम खर्च हो जेब से तो सबको अच्छा लगता है। कोई कार बोले कि भाई साहब मैं तो लाख रुपए में दे दूंगा, हाँ हाँ आप खुश हो जाते हो ले लेते हैं यार, लाख रुपए ही तो लग रहे हैं। ना ना ना, क्योंकि वो लाख रुपए वाली कार बहुत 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 ज़्यादा पुरानी होगी। अब इतनी ज़्यादा पुरानी कार होगी तो क्या होगा, कभी स्टीयरिंग में प्रॉब्लम, कभी सॉकर में प्रॉब्लम, कभी पीछे के सस्पेंशन सेटअप में प्रॉब्लम, कभी फ्यूल पंप फेल हो जाता है, कभी क्लच ख़राब हो जाता है, कभी गियर अटकने लगते हैं और आधे से ज़्यादा टेल लाइट जल्दी ख़राब हो जाती हैं, हेडलैम्प जल्दी ख़राब हो जाते हैं। अब ऐसे हालात में जब हेडलैम्प, टेल लैम्प हर चीज़ तो महंगी आती है, तो फिर जो आपने सस्ते में कार खरीदी वो एक्चुअल में पैसे आपसे बाद में ले लेगी और फिर भी आपकी कार रहेगी पंद्रह साल पुरानी, बारह साल पुरानी। इससे बेहतर है कि ऐसी कारों को अवॉइड कीजिए जो कुछ ज़्यादा ही पुरानी होती हैं। क्यों? क्योंकि ये कारें मेंटेनेंस में थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज़्यादा अमाउंट मांगती हैं और बार बार सर्विस सेंटर या मैकेनिक के पास जाना पड़ता है। लेकिन कई कारों में तो हमने ये देख, तक देखा है कि तीन सौ पैंसठ दिन में तीस दिन सर्विस सेंटर मैकेनिक के ही चक्कर लगाया करते हैं। ऐसी कारों को हमेशा अवॉइड कीजिए। सिर्फ वो लोग खरीद सकते हैं जो खुद मैकेनिक है, क्योंकि उसको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसके घर में ही खड़ी है, जब चाहे ठीक कर ली। तो आप तो मैकेनिक नहीं है, तो आपको ऐसी कारों को हमेशा दूर से टाटा बाय बाय। ये मत सोचिए कि बहुत सस्ती मिल रही है लपक ले ना, आप अपने घर में खुशियाँ लाना चाहते हैं, मुसीबतें नहीं, परेशानियाँ नहीं, सरदर्द नहीं। इसलिए बहुत पुरानी कारों को टाटा बाय बाय। हम बात करते हैं पांचवा पॉइंट जो रियली बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, वीडियो को तो लाइक कर ही चुके होंगे अब तक, नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और नहीं पसंद आ रहा डिसलाइक कर दीजिए। हाँ, लेकिन अगर आपको ऐसे ही शानदार कंटेंट चाहिए तो फिर सब्सक्राइब जरूर करिए नोटिफिकेशंस के साथ में, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। अब बढ़े अपने बड़े वाले शानदार पॉइंट। कार एक्सपर्ट्स हैं इंडिया में, बीस पच्चीस एक्सपर्ट्स तो ऐसे हैं जो सोशल मीडिया पर हैं मौजूद, भले उनको लोग फॉलो नहीं करते, गिने चुने दो चार हम जैसे लोगों को लोग फॉलो कर लेते, बाकी तो एक्चुअल में जो एक्सपर्ट्स हैं उनके सब्सक्राइबर ना के बराबर है और उनमें से नाइन्टी परसेंट तो इंग्लिश कंटेंट बनाते हैं जो एक्चुअल एक्सपर्ट्स हैं, हिंदी में है ही नहीं। तो ऐसे में आपके पास एक्सपर्ट्स तो अवेलेबल नहीं हो सकते, लेकिन गली का मैकेनिक हो सकता है। मैकेनिक एक्सपर्ट्स में दो बड़े अंतर होते हैं, ध्यान समझिए। एक्सपर्ट्स कारों के बारे में सारी जानकारी रखता है, लेकिन वो नट पाना ठीक करने वाले औजार नहीं रखता, वो काम मैकेनिक का है। मैकेनिक को पता होता है इस कार में अब क्लच खराब होने वाला है, इस कार में अब गियर बॉक्स खराब होने वाला है और गियर बॉक्स खराब हो ही चुका है। ये बात मैकेनिक जानता है। इसलिए जब भी अपनी कार खरीदने जाएं तो एक मैकेनिक से को पाँच सौ रुपये देकर उससे कहते भाई इसका देख ले, चेकअप कर ले, जिसे पीडीआई कहते हैं वो कर ले, देख के बता दे अगला बड़ा मोटा खर्चा कौन सा आ सकता है, कौन सा अभी सर पे मौजूद है और किस खर्चे की वजह से मैं अपना डिसीजन बदल लूँ। भले आप उसे ये ना बताएं कितने में खरीद रहे हैं, भले आप उसे ये ना बताएं कि क्यों खरीद रहे हैं, लेकिन आप उससे मैकेनिक वाले खर्चे जरूर पूछ लीजिए कि इसके मोटे खर्चे कौन से हैं। क्या सस्पेंशन जा चुका है जो आपको दिख नहीं रहा है, उसे दिख जाएगा। क्या क्लच खराब होने वाला है, उसे पता चल जाएगा। गियर बॉक्स बचा है जा चुका है, उसे पता चल जाएगा। इंजन धुआं दे रहा है तो किस तरह का धुआं है, सफ़ेद है काला है, दोनों के क्या अंतर है, उसको पता है। और एसी में कूलिंग सच में कम है या कंप्रेसर जा चुका है या केवल गैस डालने से काम चल जाएगा, ये सारी बातें मैकेनिक जानता है। लेकिन मैकेनिक ये नहीं जानता है कि आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको कौन सी कार खरीदनी चाहिए। तो उससे कार सिलेक्शन के बारे में सलाह लेने की जगह उससे कार दिखाकर कार की रिपेयरिंग की सलाह लीजिए, क्योंकि वो रिपेयरिंग का एक्सपर्ट है, इसीलिए उसे मैकेनिक कहते हैं। और कारों के बारे में सजेशन चाहिए तो बाकी जो लोग हैं उनसे आप सजेशन ले सकते हैं। कोई पैसे दे के देता है तो कोई मेरी तरह फ्री में देता है, तो आप जिसके साथ जाना चाहें जा सकते हैं। रही बात ये पांचवा पॉइंट क्यों जरूरी है, क्योंकि इसके जरिए आपको भविष्य के होने वाले खर्चे और कार खरीदते ही होने वाले खर्चे दोनों के बारे में अनुमान लग जाता है। लेकिन ये अनुमान है, गारंटी कोई नहीं देता, ना वो मैकेनिक देगा ना कोई कार एक्सपर्ट देगा। तो बेहतर है अनुमान को ही समझदारी से हैंडल करें और अच्छी कार घर लेके आएं, परेशानियां नहीं। कार कैसे मेंटेन करते हैं ये तो मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। और दूसरी बात, कारों की कीमत का अनुमान हर शहर की अलग-अलग होता है, तो उसके लिए आपको अपने शहर के मार्केट रेट का रेशियो निकालना पड़ेगा और उस हिसाब से थोड़ा बहुत बार्गेन करके एक अच्छी डील घर ले आए तो आपके घर में सच में खुशियां आएंगी, परेशानियां नहीं। इन पांचों इन्फॉर्मेशन को आप कितना इंपॉर्टेंट मानते हैं? आपकी नज़र में भी दो चार बातें तो और भी होंगी, मेरी नज़र में भी है, लेकिन पांच बताने से बड़ी परेशानी बच जाती है, इसलिए मैंने टॉप फाइव आपके साथ शेयर की। आप कोई शेयर करना चाहते हैं तो नीचे का कमेंट सेक्शन है जहां पर आप वो बातें भी लिख सकते हैं जिन्हें बाकी लोग पढ़कर फायदा उठा सकें। तो अपना कमेंट छोड़िएगा जरूर, इसी से पता चलेगा। अगर आपने कोई कार खरीदी और धोखा खाया तो किस तरह का धोखा खाया नीचे लिख दीजिएगा ताकि बाकी भाई बहन बच सके। वीडियो तो पसंद आया होगा, काम की बातें तो हैं, तो फिर लाइक करने में संकोच कैसा, और नहीं है अगर तो भी डिसलाइक करने में संकोच मत कीजिएगा।
फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो करना ना भूलिए। यूट्यूब पे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में दी हुई नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा। मुलाकात होगी ऐसे ही किसी शानदार वीडियो के साथ। देखते रहिए ask car guru.